यह निखनी यहा ना यहा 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 है तो अनुद्ट दला तरीका जाला आपने भी जी खेड़ी के लिए लिए आपने खुब जबबर 10 बाटिंग के लिए और भीजे संगाचे करना था यहा पने कैस्प्राइज दिली जाईल आपने 10 अजार रुपे दाहा हजार रुपे कैस प्रचाइकल, कैश प्राइज, या फुड़या ना सर, अरे अभिराज, फुड़या इज है, आपने पातो है अडिकानी, सिद्धेश लाड, तरनंतर अभिराज, तरनंतर अभिराज, दनंतर आमचे भाउजी, उपसी दाहेत, यह यह यादगार रहेगा भाई, आपको जो दि जाने चाहिए आपके तरफ से, अधित्या, इससे बड़ा मोका और कई नहीं है, और विजै संगा चे करना थार याड़िकर नहीं है, विजै संगा चे करना थार याड़िकर नहीं है, टेन थाउजन कैश प्राइज, अन्सोल्ड संग, जाने आपन निवड लाँता, आणी विजै संगा चे करना थार याड़िकर नहीं है, आपने तो है कैश प्राइज, यह टूर्णामेंट चे माते मातून, क्या बात है, कैश प्राइज, नकत इनाप 10,000 रुपे, ओल्टू कॉप बोक्स, थांक यू, गुटना थेक, वोट अशाट, जो पर दे कॉप बोक्स मेर मैच में जोप रहांता यहू, तो पर दे किस्रे चेंड फेकला जात्तो है, तिस्रे चेंड वर हर्शल पाटिल जमाद्य मातून, काई धर्जेदार फटका, येस, प्रापर क्रिकटिंग शॉट, सहादावा दाउसंग्या पूस्ते, साथ वर, सरपंस पिंट्याशीट गाय सुरु बदमनेल, दंदनाता सवकार, या डीजे, अट्ट, अनि कर्यार देच्च, पुन्ना एक दा, आड़िवाब आटने खेयन चपरेतनो, ता तोल्ड असा वेरियेशन करतो है, गोलंदास कमबाक करतो है, अनि करे अर्थ निंगोलंदास देखिल, काउत्व करा वालागेल, शटकार के चला, त्यानंतर चौकार के चला, थोड़िश्ची, दुविदा होती, पर नतु ध्या, दुविता मते देखिल, आपला, चांगल चेंडू, फेकला सातो है, तर काय samFE feedback, गुद्लन शट वर चेंडू, फेकला सातो है, पेशम अदे फेकला सातो है, पूर्ण बने फुलंदास बीट होतो है एक शटकाच्या समाप्ति नंतर एक चांगली गोलंदाची दर्जदार गोलंदाची पावरप्ले मदे केला नंतर दो संक्या अकरावर सौरी एक मिन्टा साथी वीपीन थले राश्य कबोडी ख्यालादू वीपीन थले आचा याटी काणी सन्मान क्याला जातो है राइगर पोलीस थे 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 याँच वीरोधात कर्यांस देवी अर्थात्य गिरीष पाथी लियांसे मल्क्यक कस्तांगे एक समरसेल अजींक वाइथी समरसें सुमिध बगद कैप्टन वस्जवेक्टन एक शटका चाह समप दिनंथर बेन गड़ीबाद एक हें विकेत नगमावत अक्रावर गोलंदाजी मार्क वर गोलंदाज अच्छे मैन फोम शालाव समुरसेल टॉप क्लास फ्लंदाज रोहित दौवलेकर पहिला चेंदू दूसरा चटकातील आहाँ पेस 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 मदे पूर नबरे फ्लंदाज अला जखुलू नटेवतो है टाइमिंग पूर नबरे मिस होतो है अनि जो रशा प्रकार्ची दरजेदार पेस गोलंदाज टाइमिंग करने थोड़ सकतिन असल हे दिखिल को लंदाज दाको दो संक्या एकने पूड़ सरकते दो संक्या पूस्ते बारावर को लंदाजी मार्ख वर तोच को लंदा स्ट्राइक वरसेल हर्शल पाटेल ओमन खेलाडू अपने अटिकाने आज निमात्रित केला सिदेश लाड़ यासा याटिकाने आपना आता स्फीच आइकना राहूत विनंति करते शिदेश लाड़ अपला बार्गेशन आमसादी फार मातू आचाहे आमदार साइब महेंद्र दल्वी व्यास पिटावर अपस्तित सर्वमान्यवर बंद्वणी बगिनी पहली मंझे मी करच दन्यवाद बोली माजा इते उन सन्मान केला आज जे फैसलिटी इंफ्रस्ट्रक्चर बग्तोई मी मंझे करच एक टेनिस टोर्नामेंट नाए कि एक प्रोफेशनल क्रिकेट टोर्नामेंट अशी दिसुने अपलेला स्क्रीन दिस्ता है अपलेला प्लेयर एक चांगले कॉंपिटिटिव प्लेयर दिस्ता है तानी मैं अध्तात्स सरांची बोला दोतो कि टेनिस क्रिकेट मदे याता खुप चांगले प्लेटफोर्म आले जस इस इस टोर्नामेंट अलेज इंडियन्स स्ट्रीट क्रिकेट लिगा है तेचा थी खूप मोटा प्लेटफोर्म में आरे करन लाइव मैचिस तो एक जो पूश आ है तो आपन देव आणी खरत्स मंजे जेवडे मंजे चांगले प्लेयर अस्तील सराना मी बोल्लो है कि आपन तेना पूश करू आणी खरत्स बरवाट चा देन आणी धन्यावाद मा लाइते बोलोला थैंक यू धन्यवाद शन्मानिया सिदेजी लाड़ अपले स्पीच अमा सग्लें साथ यानी विचेज करून क्रिकेट खळादून साथी नकीश प्रेना देवता ओर्टू कॉम बोक्स थैंक यू करेयर तने सिदीजी लाइ अपले देखेल को तुकरा वलागेल खेलाडूना बैक करने चा काम देखेल याड़िकनी केले जते आनी जाप्रकारी वात्तावर शांत होतों सिद्धे सरांच स्पीच चालू जाल आनी चावकर शटकरंची आतिश बजी सुरू जाली ता उसंक्या चार नी बुरस रखते अठावीस वर करें एक महागले शटक निशीत सुरुपात मना वलागेले पहले शटका मदे आले अक्रादावा त्याने तो दुसरे शटक तोड़से महागरे एता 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 सत्त्रादावा अनि ता उसंक्या बारा चेंडू चा समप तिन अंतर अठावीस बिना गड़ें अच्छा मुबद लेट थैक यू थैक यू थैक यू बाद बन्यवाद ओर के बादम चलते सीधे और एक अने इच्टे बक्तम अले एले प्रेक्षग बगून अने सर्वां दर्ने के लिए वस्ता बगून फार मानन दोर्ट टूई आशे सपते के वर्षी कारिया वाल पाय पाने जोस्तार्द गरीड को ऐसे वाट पास्ट अे विए पैसे इमद घृट आ इन्या माला तो टकेट लें ओर्ट इमद सरी मेर सरी में अन्या अनोर्ट आख वैंटे मिर अन्या पार्म जेड इन्दी मिलून दिलिया अनिमा दर्फ अनितां मैनत काम शोलोन ओन है ता सीच तरह पूर निदी पूर आपने पूरा को दियता अने माना सर्वा कारी नहीं पार के प्रिय है अने गरीबार ताइड एक तर्मेशर में था परमिशर में परमिशर वांट गूनीजा कई फोन करा कॉना देखों कर दिखना अनिदा तेया नहीं गड़ता अशे आम चे लाइक न प्रिया आमदार दमदार आमदार मेंदशे दडवी फार चान थेक्ट फोटोग्राफिए बाइज ना इनके डैडी का अशिरवाद हम पर है इनके डैडी का अशिरवाद हम पर है लिगी सिद्धिश भाई को पता है कि हम सब बहुत अच्छा करिकेट खेलते हैं अपर नो टेनिसरी के डाटिंश से शटोश वांद साहिए आमिठ भाबा थावाल यह थावाल शाय यह थावाल भीजिय प्राफियों समवरी समोरीं तर अर्षी दिवें गाना ग्रहें इंदे टीडिए टिडिए या या तना वर्ती क्या बात है कॉमेंटरी बॉक्स में इदे डिदे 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 डा से विद्व सब्सक्रांग चाहिए ते अन्याइट प्लीज आए यासीन भाई या है सर्व आमची कॉमेंटर चेड गृप आहे स्थावं याना सर अमादर सेब एक मिनट मैंत थाव disruption देल्फ एक मिनट ने ने या sellers याcohol के स्थावड़िण प्लीस एक मिनट टो inclined वाई याサूं प्रोहर क्या बात है पूरा कॉमेटरी ग्रूप यहां पर है एक तरफ यसीन भाई सारे महारास्टा चे नूमबर वन राइगार चे नूमबर वन मुंबाई चे सर्व कॉमेटराज याडिकने एक दनना एक बोलतना आपना यसेश्वाची थाप तुम्चे अगुडू मिलते असस कॉम करण कर अपरती मसा सोडा मी एंदर स्वाची दन्यवाद देन जानिया क्रेकेट लाग हो खर अपरती मसा एक टस दी लेले इंटरनाशन लुक अख्तम अचानल भीड़ी ओव थैट यह चास्वीटाध है चैकाष्टाग्यद लूंट धार मापन में परेंट्य भीट्यों थ थोड़ात रहे आटिक ने माच है नन्यवाद सिद्धिश में किया थोटो बाइजी एड़ को बद्री को मॉख्या ठीक बाइज सब्सक्तार एंद इन अभिंड कोमेंटरे एंद ओर स्बादारवे प्रेश hen गड़ने के लिए ओर्ट शुक्रमंटरी बाइन तुम चुरूंग तैंक यू सर्व कॉमेंटेटर साथ देखेले का प्राउड मोमेंट आया समंटे तरी चलेल तैंक यू धननजे सर तुमी जो मोमेंट आपने आठी क्रियेट के लात कि सिद्धिश लाड सरके स्टार क्याओं बरूबर एक फोटो काटने ची अरे अगली बार सचिल सर भी यहां है तो है स्लोट मदे परतु टाइमिंग मीस होते है फिल्डर खाली है तो है काई जबर्दस कैच कूल अनि काम असा मेंटल तरी चलेल अमित पारकर देखेल काई जबर्दस दर्जेदार गोलंदाजी करतो है पहिला मैच में देखेल दोन धावा देऊन थीन फनंदाज बात है अच्छा जबर्दस देखेल गोलंदाजी निर्रे यासिल सर्गेतल अनि काई दर्जेदार निर्रे अम्चा स्ट्रोंग बक्ष्या है गोलंदाजी अनि त्या गोलंदाजी वर अगदी साजसा प्राक्टिकली मंटत तरी तो नियम तो रूल तेनी आत्ते अपले बजुन घेतल ले गिरिशी बाटील येंचा मलकी अक्कास्टल संगा है करेंचा देवी मात्रुली संगा याटिकनी कैप्टन सुमीद भगत येंचा दिकेल कउत्तु करा दाला सेल है है ट्रिक ची संधिया सेल गोलंदाज दुस्तरे अंदा या श्पर देतील है ट्रीक गेतों कि का येस प्रेक्टिकल विरिंथी जोर दाल ठाल या ओ माई गॉड है ट्रिक चेंडू आहे चेंडू नो मैंस लैंड मते जातो है डीप एक्स्ट्रा कवर वर जो परेंथे फिल्डर जाहिल थ्रो करें तो परेंथे ओ माई गॉड दन दनाता चावकार दाउस संग्या पोस्ते तेह तीस वर इजे याड़ी गाने आमचे गुर्य लेख्या का स्कोरर स्री दर्ने सर गुरीजी आंचा दिकेल कवत्यू कराव लागेल जांचा माध्य मत्यून साथत्त त्याने एक अच्चूक माहिती आमाले मिलोले जाते ते दिकेल सांग्तत के स्मर्धित अत्ता परिंत एक्षे पन्नास प्रत्तेक चेंडूवर एक बारीक लक्षा देखक्यूलायत आनि प्रत्तेक चेंडूवर जे काई घड़ते अच्चूक विश्लेशन आमचे परिंत पोचलों जाते दाउसंक्या अठ्रा चेंडूचे स्वाप्ति अंतर दौन गड़ी बाद ते तीस्वर करे आरतने बारा चेंडूचा जावले स्खेल जाला तेया वेले सेक चंगली दाउसंक्या निश्य सुरूबाद हुथी पर तो तो याड़कनी अमित पार करेतो है अनि माच्चा सुरूब थोड़ सा बतलू जातो है आउक्या पाच्च दावाद इमन दौन गड़ी बात करतो है अनि जाउकर शटकर अंतर जार कोनत करता सैल यासीन सर तो ड्यजा मास्टर चाह टो तो करना अत्यां तर दिशन सेल तर आस वाट ते शावाट ज़सा बिना मुलीन से कॉलीच जाईलाज निको बगालाज निको यह पूदिल चेंडू यह यार करोता पर दो का इस अबर ताइम लांगोप चादिशने चेंडू जातो है तो ओलाज अछा फंबल होतो है अनि जिते एक दाव होती तिते अरजित केला जाते तो न दवा यह प्रत्तेक दावा तुम्हा रोखावे लगतेल जावलेस तुम्ही चेस केरेल याल त्या विलेस हीच एक दाव किती मागत पडेल ये तुम्हाला जास्ता सांगेशी गरज नाई है एकोरी शे नव्यानोच विश्व कप सर्वान मैती असेल साउध अफ्रिका संगा हा एक धावे ने हरला होता हानी चोकर्स नावाच्चा टैग अजोनी साउध अफ्रिका त्या एक धावे मुले अपलिया अंगावर गेऊने इतकी महत्वाची असेल ती एक धाव पुलील चेंडू हाँ हाँ पूर्णबने एक लाइनानी लेंथ वर गोलंदाज येतोय संकल्पज देखिल कउत्तु करावा लागेल पूर्णबने फरंदाज अत्ता अपली गाड़ी पाच्व एक एरवर चालो नरे अनि खरार तने विचार जखेला तेक चांगली गोलंदाजी याड़ी अभीजीत राने नागेश्वर अवास श्रावनी स्पोर्ट्स चोल चला दोनी संगाज करनधार टॉस साथी लवकर जटकन पटकन ग्वीकन फास्ट आउसेंक चत्ती सवर वाट अबाल काईज अबर्दस कमबैक फिल्डर तैना ताहें या चेंडू साथी देखिएल फिल्डर तैना तेलो होता डायरेक खेट सा प्रेतन केला जातों पुन्ना एक दा मिस्फिल्ड त्रो कराइची गरज कदा चीट होती कि नहीं तर्ड अंपार कॉल्स मुच्छ जो निर्ने असेल डायरेक खेट साला होता अनी अंपार देखिएल कॉल करता अधूल सा निर्ने असेल तर्ड अंपार कड़ी गरारतने या सिन्सर विचार्ज केला तर फॉलंदाजाच रुदय तोड़स जास्त दड़ तर्ड तर्ड अचे रुदय तोड़की अचे अस्तील तजरा निटाइका था काया शिल निर्ने येस तर्ड उंपार्स कॉल्स और टने टेनिस क्रिके डॉट इन्च देकिल कोउत्व कर अवा लागिल सर्ज़ तुमी या ग्राउंड वर कुटला कारनास तो यह नसे शकाल जर तुम्ही आड़िकरी इनसाटी जर कदेची इच्चुग असल परन तु काई कारना उसता नसल तो घरी बस ला देखिल यास परदेच्छा आनंद तुम्ही ग्यों शक्ता अनि काई जबर्दस कामेरमन देखिल अपला काम करता है तो एक धर्चेदार कामेरमन टेनिस क्रिक या संपूर्न टीमचा दिखिल कवत्तु कराव लगेल अनि दाउस संख्या उगया असुनी निर्ने आहे वेटिंग वर असेल रुदेचे तो के वाडवना रहा निर्ने मंटल तरी चलेल कारंच जर आउट असेल तरेक्दाव रूख लिजल अनि नोटाउट असेल तो नहीं दावय अटिकने अर्चित के लिए या एक धावय साथी दिखिल तो उड़ासा वेट करव लगता है अनि डिस जनी ये तो ए रकर पती ते-चेद डिए एड़िगानी किला उता गोलंदे darac रहासद ज़ान महंतले जटे ज Start जला मरटी में अनि में अजाता है जड में धून दरिच ö JJ तैना तैने दाउ संक्या एक निपोट सरक्ते दाउ संक्या पोस्ते एकोन चालीस वर संकल पच देखील तारीफ करावी लागेल शेवट्च शटक अंतीम शटक या पीनिंग्च देखील हताल तो है पर दो चार चेंडू मदे अथ्था परिंद मोटे फटकी तैने संकल पच देखील पर दो या दोन चेंडू वर रोहित अनी राज कशब्र करें आकरमन करेल येस पुन्ना एक दा लोंग आप्च दिशने चेंडू जात्तो है फिल्ड करेल तो परिंथ एक दाव अर्जित केली जाते लाउ संक्या पोस्ते चालीस वर शेवट्च चेंडू चवकार, शटकार, एक दाव, दोन दावा, तीन दावा किविकेट काई असेल विश्लेशन, काई असेल समी करन या पहला इनिंग चा शेवट्च चेंडू वर बगयांग गोलन दाज संकल पनिकतो है पंद्रा सोला कदम करन अप शेवट्च चेंडू ओ माइगाड गूड चेंडू एक अनोफ़र्ड बाउस देखेल मिलतो है पूर्च काल एश्ट्रेक्षक अग्दी आरमत पार बड़तो है अनि दाव संक्या स्तीर, दाव संक्या चालीस वर एनारे चोविच चेंडू अनि करन जा देवी मात्त रूली अर्था तो सुमीद भगत कैप्टेंस ले चेंडू एक चालीस दावन चिगरेच जो परनेंद याड़िगनी दूस्तरी निंग सुरू हील मी याड़िगनी आवाज सपोतो है या विबागात तीले एक गोड आवाज जैनि आपले आवाज अचा डंका करे अर्थाने कोलकत परनेंद नेउंटेवले असमंटले तरी या विबागात से नाव दिखेल जैनि मारास्टा जो तक्ते अवर नेउंटेवले असमंटले तरी चाले अनि प्रेक्ष्चा गांचा मना राज्य करना रहा गोड़ आवाज आये याशीन सर थांक यू जो चेक यसें सर अग्डेक मिट थांव तरी प्लीज याटिगने अवन संवान गेतो रमेश शुतार बामनोली मी अवर्याज दाना विनंथी करतु है अपले शुभास यापन रमेश शुतार बामनोली यांचा सन्वान कराई चैक्रुपे अपन लोकर जाई चैए अपले वेल फर कमी आए करन अपले ला पुन्ना कॉम्पक्स कड़े वालाई चाए साहिली सचीन थाकूर ग्रामपांचे सदश्य पेडांबे अपन जाईचे अपले सन्मान गेने सटी आणि मी अधिती ताइन विनंथी करें किया अपने साहिली ताइन सान्मान कराई चैक्रुपे तशा थे सन्मानिया च्या महरं गेंत्र पातील अपने जाईचे अपला minimum घ्रामपांउ तशरी गिए सान्मान गेने साथी तशे सन्मान्या समीर पातिल ग्रापै सदस्य अगर सूरे आपने आपला सन्मान गेने सरी जाईचाई समीर पाटिल सागर पाटिल आपने जाईचाई आपला सन्मान गेने सरी सागर पाटिल सारंग पाटिल आपने आपला सन्मान गेने सरी जाईचाई सागर पाटिल आपने आपला सन्मान गेने सरी जाईचाई आपन जाएचे आपला सन्मान गेने साथी, सिद्धेश यादव, लवकर जाएचे, प्लीज, खुप कमी वेले आपले कडे सिद्धेश यादव, लवकर जाएचे, तशेश वरत विजय यादव, मुंबई अंतरष्टे गोल, बेस्ट फाइटर कराडे मदे आपने जाएचे आपला सन्मान गेने साथी, मी पुन्ना एक दा प्लीज, विननन्ती करते आभिराज जादवन, कि यहाद गुणवान खेलाडूचे आपन सन्मान कराएचे, खारम बैट्समान मैदान मरे जात आएथ, अगधी एक दोन मिन्ट आपले गड़े आएथ, तो पर आपने एक दोन सन्मान गेतों लगेच, राजियो मामा कोलगाओ, क्रिकेटर, आपने जाएचे आपले सन्मान गेने साथी, राजियो मामा लवकर जाएचे, कोलगाओ और नाले लेथ, क्रिकेटर, ओर टु एसीन सर, क्ला डुलवी एक दोनी ही संगान से संगनाई का पन टौस करो हुए, दोनी ही संगा ले ला है, सो प्लीज, अमाला सहकार ये गड़ा, दोनी ही संगान से संगनाई की त्याले ला है, मिन भीननती करना रहे, प्रेक्षा करना सुवरन संधी आहे अगे चलते टॉस के लिए एक मिट रुकारों में अपर आपर दो थीम है कर वेल यहां पर आज चुके है और दूसरे खिलारी यहां पर है दो टीम है यहां पर जो मैच होने वाला है शरवानी स्पोर्ट्स चोहूल और दूसरे टीम यहां पर है दागेश्वर आवास टॉस के लिए हम चल रहे है और यह टॉस के लिए में बुलाना चाहता है अभी राज सर याल टॉस अटी दे यह टिकनी आपका सेर्मने स्टैंज लोड़े अभी राज सर याइडिकर यह टॉस अटी तो पर दबावन समयल सुरुवत करा अपन टॉस करूँ तो पर अपन दॉस करूँ तो पर अपलेश्वर दिया बहुश्वक्ता विकी आणी त्यास पर्माने कुनाल को उंडालकर द पिंटा शेर गायगबार संगा से शंगनायक आजिए करने मैच नहीं है क्योंवाल एक चंगली मैच पाला मेल अबर टो कॉमेटरी बॉक्सर श्रीवानी स्पोर्स अबर टो कि दोस्तों फिर से एक बार हमारे माई बाप प्रिक्षक क्योंकि दोस्तों कोई कोई भी सभा हो कोई भी प्रत्योगिता हो और कोई भी सिनेमा हो नाड़क का थेडर हो अगर प्रेक्षक नहीं है तो उस थेडर को या सिनेमा को कोई भी अर्थ नहीं होता यहाँ पे तमाम कर्केट के दीवानों ने बहुत भीड की है जिनका हुझुम हमें यहाँ पे देखने को मिलता है उन सभी हमारे माईबाप कर्केट के दीवानों का मैं तहदित से इस्तक्बाल करता हूं और आप सभी को ले चलूँगा इस शानदार मैदान पर जहाँ पे चार ओवर का ये मुकाबला और जीतने के लिए अब बचे हुए 22 गिनों में 41 रनों की जरूरत जी हाँ इसमें दबा लेन गेन जरूरती उसे कवर के उपर से उड़ाना चाहते थे मगर गेन बले के उपरी हिस्से पे आई और गेन कवर में बहुती बढ़िया तरीके से लबकने में काम्याब और इसे के साथ ये दूसरा जटका लगता हुआ सूरच खामबे मैंट्रॉम दिघोडी इस गिनबाज ने काफी प्रभावित किया है पहले ओवर में अब तक पहले तीन गिनों में उन्होंने एक भी रन यहाँ पे खर्च न करते हुए दो बले बाजों को चलता किया है हैट्री की दहली इस पर आ चुके है क्या इस प्रत्यों किता में अपने नाम पर ये हैट्रिक करने की कोशिश तो करेंगे मगर क्या यहाँ पे कामिया भी उन्हें मिलेगी सुरच कामे ने अकसर हमें काफी प्रभावित किया है बहुती बड़ी अग इन्बाजी करते है फिर वो चैंपियन ट्रॉफी हो उसे के साथ एपियल हो और उसे के साथ साथ पियन पी चशक में भी हमने देखा होगा कमाल की गेंबाज है ये इस किलाडी ने इन दो तीन सालों में काफी प्रभावित किया है सबी बल्ले बाजों के ओपर एक खौफ डाल कर रखा है इसी बीच नए बल्ले बाज हम देख सकते है मैड़ानम में नमुदार होते हुए नए बल्ले बाज आया है अरपन गुरव बाजहात के बल्ले बाज है जिराड से बिलॉंग करते हैं हैटरी की ये गें राइटाम ओवर दे विकेट जी हां आफस्टम के बाहर लचाने का प्रयास उसे जाने दिया ये समझते हुए कि ये वाइड हो सकती है मगर अंदाज आ इसमें तबाग गलत और फिर से एक बाहर यहां पर मॉझिद उसके बावजूद लगातार चार गेंदे यहां पर बिंडी की है यह है उनकी क्लात्मक्ता यह हैं इसमें दबाफृ टास गेंड और सीधा समित की हाथों में मगर यहां पे कहानी में ट्विस्ट कहानी में इसी बीच कहानी में ट्विस्ट आ चुका है क्योंकि अम्पायर जी ने यहां पे तीसरे अम्पायर को दावत दी है तीसरे अम्पायर अब यहां पे तैकिकात करेंगे जाच करेंगे पड़ताल करेंगे और थोड़ी देर के बाद आपको सबर करना होगा क्योंकि थोड़ी देर के बाद यहां पे उसका फैसला आएगा मगर सूरच खामबे काबिल तारीफ यहां पे गिनबाजी की है अब तक दो बल्ले बाजों को चलता किया है उपरी करम के दो बल्ले बाज थे एक तो सवरब सभान और उसे के साथ सवरब गवान कर और सूरच पाटिल इन दो बल्ले बाजों को चलता किया है क्या इस पांचवी गीन के उपर नोबॉल आएगा क्या यहां पर विकेट आएगा सोच में डूबे हुए है बल्ले बाज भी और गीन बाज भी गीन बाज भी करने वाले टीम के कैप्टर ने एक चोड़ी सी कांफरंस यहां पर बलाई है अपने साथी किलाडियों से बाच्चित करते में दिखाई दे रहे है कुल मिलाके दोस्तों यह सारा जो ताम जाम है हो हम सब के लिए है दंदार अमदार प्रीमियर लीग दोजार चोबीस का यह संसेशनल प्रत्योगिता हम अएका हूँँगा कमाल की ये प्रत्योगिता है क्योंकि अलिबाग तहसिल में पूरे अलिबाग तहसिल में राइगर जिले में या पूरे महारास्ट में हम देख सकते हैं कि इतना जबरदस्त टॉर्णामेंट बहुत कम देखने को मिलता है जो टॉप टेन जो प्रत्योगिता होती है उसमें इस से टोर्नामेंट का शुमार जरूर होगा थोड़ी देर के बाद यहां पर फैसला आएगा मगर हमारे टेनिस क्रिकेट डॉट इन के सारे टेक्निशियंस का मैं शुक्र गुजार हूँ क्योंकि उन्होंने जिस तरह से अपने कैमरा के लेंस में एक एक यहां पर हाइलाइट्स यहां अच्छन अच्छी तरक कायद किये है वो काबिले तारीफ है बॉल फालो करना हो या उसे के साथ गेंच चके के लिए है या चुका है जी हां विगेट का इशारा आता हुआ जी हां अरपन गुराव बाए हाथ के बले बाद आपके स्क्रीन पर हम देख सकते हैं कि वे इस राजच्छट का जीतने के लिए अभी बी 21 गिंदो और से एक बार मेडन ओवर देखने को मिलेगा क्योंकि सूरच खामबे ने अब तक एक भी रन खर्च किये बिना तीन बले बादों को चलता किया है चार ओवर के मैच में जीतने के लिए एक तालिस रनों की जरुरती ऐसा लग रहाता कि यह आसानी के साथ यहां पर रनों को चे है अपनी कलात्मक्ता दिखाई है सही लंबाई और शही दिशा से गिनबाजी करने के बाद क्या हो सकता है उसका उत्तम उधारन पेश किया है एक एक जामपल सेट किया है अपने आने वाले दूसरे गिनबाजों के सामने सूरच फिर से एक बार जिहां इसमे दबाव देखा ना ताओ सामने पड़िवी गेंद ओवर पिज बनाकर उससे खेला है लोंगोन सीमारिका के बाहर गेंद दर्शक धिरगा में छे रन के लिए ओधना अजिता पूर की मिनिए जीनड च्याद से इसे कहते है माइन से खराब सिच्वेशन था उस सिच्वेशन को उन्होंने जरूर रीड किया है तर जहर में अपने दिल और दिमाग में पूरी तरके से उनके क्लियर था कि मुझे क्या करना है इस तरह से अगर गेंदबास को अगर मैं सर अगर पर प्छे कर चेरन ब्टोरे है और अपना काउंट ओपन किया है, चक्के के साहिता से और अपने इरादे भी स्पश्छ किये है, पहले ओवर की समापती के बाद रनो की संक्या हो चुकी है, तीन विक्तों के नुकसान पर चे रन दूसरे ओवर के लिए आए हैं नए गिन बाज रितेश मात्रे मैंन फ्रॉम जिराड और जो बलेबाज चक्का लगाते हुए हमें दिखाई दिये केईदार बिर्जे ये कुरुल से बिलॉंग करते हैं स्ट्राइकिंग इन पर बलेबाज है पहली मरतबा सुमीद बगत सा मात्रे चोटा पैक बड़ा धमा का हलाकि प्रोफेशन से वो इंजीनियर है ये लिजिए इस पर दबा हवा में गेन खेलने को पर मजबूर कर दिया है मगर मिड़ा फाली ओहो हो जीवनदान आपने किसे जीवनदान दिया है अलीबाग के टॉप टेन बैट्समन में जिसका नाम लिया जाता है जिसे बाहु बली कहा जाता है अलीबाग का और उस बलेबास को जीवनदान देना मतलब अपने ही पैरों के ओपर कुराडी मारने जैसा होगा क्या ये टर्निंग पॉइंट हो सकता है क्या बड़ी गलती की है बहुत बड़ी खता हो चुकी है आपके बलन्स किया है और डांसिन डाउन देवी गेट आ गया कर उसे खेलना चाहते थे मगर आपस्टम के बहुत जादा बाहरवाली गेंट अमपायर जी का इशारा वाइट का वाइट के रूप में एक अतरीक तरन यहाँ पर फिर से एक बार मिलता हुआ इस एक रन के साथ रनों ट्रेट से यहाँ पर बल्ले वाजी आपको करनी होगी ओहाँ इस मतबहा फिर से एक बार आपस्टम के बाहर ललचाने की कोशिश रितेश की मगर आउटसाइड दी आपस्टम बहुत जादा बाहर की तरफ भटक गए और मांचित करने वाला यह मैच होगा इस मतबहा गेंदो का सन्मान करें खराब गेंदो का समा चारले इसी मुल मंत्र के साथ बल्ले बाजी करते हुए केदार बिर्जे केदार बिर्जे ने काफी प्रभावित किया है मातरा अब तक दो गेंदो का सामना किया एक छके के साइधा से सातर बना कर खेल रहे है जबकि कुल टीम का स्कूर जा पहुंचा है दस रन तीन विक्तों के नुक्सान पर अहाँ फिर से एक बार रितेश आउट साइड दी आप्सम बार बार अवे फ्रॉम दबाडी बल्ले बाजो को बड़े स्ट्रोक से वन्चीत रखने की कोशिश में अपना जो इंजिनियर का दिमाग है वो लड़ाने का प्रयास मगर यहाँ पर बार बार असफलता उने मिल रही है क्योंकि बल्ले बाजो को लालच देना बल्ले बाजो को काटे में फसाना जी हाँ इसमें तबाची गें थी सामने पड़ी भी गें जरूर मगर बाहर की तरफ निकल रही थी उसे अपने बल्ले को तिर्चा करते हुए खेल दिया था पॉइंट क्षेत्र पर पॉइंट में सुमीत मौजूते मगर एक रन यहाँ पर रेले से नहीं रोक पाएंगे इस एक रन के साथ रनों की संख्या में इजाफा देखते देखते यहाँ पर बारा रन स्कूर कार्ट पर लग चुके हैं तीन विक्तों के नुक्सान पर इन पांच मिनट बाकी है आपको दस गेंदे अभी डिलेवर करनी है जी हाँ इस मरतबा ओ अच्छी गेंदी इस मरतबा बिन्दी गेंद की साथ यहाँ पर अच्छी वापसी रितेश मातरे की रितेश राइट आम ओवर दे विकेट अहाँ जी पीस एक बार चड़ में और बैक टी दा बालर खेलने पर मजबूर कर दिया है फालो थूरू में बहुत ही बड़ी आफिल लिक रितेश की क्या कहने वाइट गेंदी जरूर डाली है मगर वो जानते है एक दो तीन रन अगर वाइट के रूप में जाते है फिर भी चलेगा मगर यहाँ पर बल्ले बाजो को बड़े स्ट्रोक से महरूम करना है बड़े स्ट्रोक अगर यहाँ पर आएंगे तो यह मैच जल्दी ख़तम हो सकता है बल्ले बाजो का आत्म विश्वास भी यहाँ पर बड़ सकता है और उनके माइंड से यहाँ पर खेल रहे है उनकी मांसिक्ता के साथ यहाँ पर खेल रहे है फिर से एक बार लगातार तीन गेंदे यहाँ बिंदी आ चुकी है रितेश मातरे के लिए तालिया बचनी चाह रन खर्च किये है मातर छे याने कुल मिला की दो ओवर की समापती के बाद अब रनों की संक्या बारा रन अब बचे हुए बारा गेंदों में जीतने के लिए उनतीस रनों की जरूरत इसे कहता है क्रिकेट दोस्तों क्रिकेट सिब गेंद और बल्ले से नहीं खिला जाता क् किस तरह से प्लानिंग होनी चाहिए किस तरह से स्टारजी होनी चाहिए कौन से बल्ले बाद के सामने किस तरह की गिनबाजी करने की जरूरत है और विकेट किस तरह से घुम रहा है विकेट किस तरह से खिल रहा है विकेट में बाउंस कितना है टरन कितना है इसकी सारी बात हलाकि नौगाउ से विलाउंग करते है पुलीस में कारियरत है तीन मिनिट बचे है और एक ओवर तीन मिनिट में आपको कम्लिट करना है वरना पैनलाइस किया जा सकता है रंजीत रोगे यहाँ एक इनबाजी के मार्क पर अपना नीजी पहला और टीम की तरब से तीसरा ओवर लेके आए है रनो की संक्या बारा रन रंजीत राइटाम ओवर देविके जी हाँ इस पर तब आओ देखा ना ताओ केल दी आओ से डीप स्क्वेर लेक्सी मारेगा के बाहर सीधा दर्शक दिर्गा में सुमीद भगत के बल्ले से आता हुआ ये करारा च्छका देखिए जीवन दान दिया था बल्ले बाद सुमीद भगत को और मैंने तब ही कहा था कि ये बहुत ही डेंजरस बल्ले बादों में से एक बल्ले बाद है ये ओपन लॉट्स में खेलता हुआ दिखाई देता है ये आइकॉन के रूप में इसे इन्वाइट किया जाता है और वहाँ पे जीवन दान देना मतलब अपने ही पेरों के उपर कुराड़ी मारने दैसा होगा वो टर्निंग पॉइंट भी हो सकता है ये भी मैंने कहा था और देखिया जैसे ही मोका मिला गेन थोड़ी सी शॉट अप लेंट थी बैक पुड पर गए थे क्रीस की गहराई का इस्तमाल किया और मिडल अप दे बैट हमें देखने होगा मिला और गेन हवामी अवाई सफर करती भी सी दा स्क्वेर लेक्सी मारिका की बाहर छे रन के लिए इसे च्छके के साहता से रनो की संक्या ने चलांग लगाई है अटारा रन फिर से एक बार ओवर पिज गेन उसे अंदर राइस केला है मगर इस मरतबा मिर्विकेट में फिल्डर तैनाथ बहुत ही बड़ी आफिल्डिंग अच्छा तरो दूसरे रन के लिए यहां पे दा उड़ना चाहते है आखिरकार केदार बिजे रन आउट होकर प्रमाइदान से बाहर यह और एक लगता हुआ बले बाजी करने वाले टीम को करारा जटका करारा जटका करारा जटका कीदार बिजे बहुत ही नाराज होते हुए अपने आपसे भी क्योंकि दोनों भी खिलाडियों में अन्मन यहांपे देखने को मिली दोनों भी खिलाडियों में कोाडिनेशन की कमी नज़र आई और इसी वज़ा से कीमती विकेट केदार बिर्जे को गवाना पड़ा हलाकि RCF की तरफ से वो खेडा करते है और मैन आफ दी सिर्ज का किताब उन्होंने लिया था और अच्छे बल्ले बाद अच्छे ओर्डराउंड हरसे से जाने जाते है इस बीच केदार फिर्जे आउट होने के बाद नए बल्ले बाद आये है अक्छे कामडी सालाओ से बिलॉंग करने वाले अक्छे भी एक शानदार बल्ले बाद है और अब यहाँ पे उपरी क्रम्प में बल्ले बादी करने का मुका उन्हें मिला है गिनबाज रंजीत रोगे जी हाँ अपस्टम के बाहर वाली गिनद जाने दिया था मगर जैपवार सर वहाँ पे चौकर ने अमपायर जी ने अपने हाथों को जमीन से समान तर फैला कर इशारा कर दिया है वाइड का बना कर खेलना चाहते थे शायद गिन और बल्ले की बाहरी से ओहो ओहो दूसरा रं लेने का यहाँ पे मौका था मगर रितेश चीते की तरह उस गिन तक लपके यह उस गिन को फिल किया और अब यहाँ पे जल्दबाजी करना मुनासिब नहीं होगा क्योंकि पहले ही एक जीवन दान मिला है उपर वाला बार बार यहाँ पे मौका नहीं देदा और इसी वज़ा से सुमेट ने दूसरा रं लेना अच्छा नहीं समझा इस एक रं के साथ रनों की संक्या हो चुकी है 21 ट्वेंटी वन फर लॉस आफ फो विकेड्स नव गेंदे 20 रंों की जरूरत अगली गेंद रंजित की जी हाँ इस मतवा सीदे बल्ले से ओहो डाउन दा ग्राउन तीर की तरा सीदा बोलर के सर के आउपर से यह करारा दमदार अमदार सिक्सर चार गेंदे हो चुकी है दो गेंदे आना बाकी और देखिए विकास अब जखमों के उपर नमक छड़क दिया है जीवन दान के बाद दो छक्के आये है गेंद बाजों के दिल का हाल क्या होगा अगली गेंद फिर से एक बार रंजीत की सत्ता कभी कभी देखने को मिलता है अब यहां बे बल्ले बाजी करने वाले टीम को साथ तरन मिलेंगे मुफ्त के फिर से एक बार उड़ाया है मगर इस पर दबाग गेंद फलक में और जान हलक में ओहो फ्री हीट था अहा बच गए फिर से एक बार ऐसा लग रहा था कि यह गेंद हवा में जाने के बाद सुमीद भगत के उपर संकड के बादल मगर फ्री हीट ने बचा लिया जी हाँ अभी भी एक बचेंगे गेंद फिर से एक बार हवा में और इसी के बहुत ही अच्छा कैच विगेट के बर के हाथों में और एन मोके पर आकर अपने टीम को मजदार में छोड़ कर चल दिये कैपटन सुमीद भगत और सभी क्रिगेट के दीवानों को एक खुश खबरी है आएस पियल जारी है और उस आएस पियल में राइगड का वंडर बॉई राइगड के राइगड का फाइटर जेड जिसे कहा जाता है उसके बल्ले से भी आदा शदक आ चुका है बहुत बहुत अभी नंदन योगेश चुपेंड कर तो दोस्तों हम इस मैच के ओपर कॉंसेंटर्ट करेंगे क्योंकि मैच अब यहां से फसा हुआ दिखाई दे रहा है छे गेंदों में छे रनों की जरुरत छे गेंदों में पांच रनों की जरुरत और सुमीद बगड जो बहुत ही खतरनाक बहुत ही डिंजरस नजर आ रहे थे वो मैदान से बहार जा चुके है मैदान छोड़ चुके है और अब नए बल्लेबास को यहां पे आकर अभी अभी आने के बाद फौरन बड़े स्ट्रोक लगाना रन बनाना इतना आसान नहीं होता इसी बीच नए बल्लेबास आया है कुनाल कुनाल आया है जिहां राज धार्वे के हाथों में तो विकेटि भी चटका हैते और उस kitchen के साथ अच्छी बल्लेबास यहीं की थी अब सारी धारोमदार, सारी जम्मेदारी राच धारवे के उपर क्या इस मैच के उपर राच धारण करेंगे स्ट्राइकिंग गेन पर बल्ले बाज है अक्षई कामडी राच धारवे की ये पहली गेन तोड़ी सी शाट आप लेन गेन जरूर थी मगर उसे खेला है लंग ओफ की दिशा में सीधा फिल्डर के हाथों में खेल दिये और इसी वज़ा से एक रन के अलावा आपको कुछ भी नहीं मिलेगा मगर बल्ले बाज भी खुछ होंगे कि एक एक रन अगर यहां पर आता है तब यह माच जिता जा सकता है बस यहां से विकेट नहीं खोना है बस यहां से बिंदी गेंदे नहीं खेली है यही सोच होगी और यही सोच होनी भी चाहिए मगर अब सारी जिम्मेदारी है गेंबाज राच के उपर राच को अगर इस मैच के उपर राच करना है तो कम से कम एक से दो गेंदे बिंदी करनी होगी या विकेट चटकानी होगी तो मैच में फिर से एक बार वापसी हो सकती है जी हाँ राज की फिर से एक बार ट्रिक यहाँ पे काम करती हुई एक बिंदी गेंदो आई है अब बन्लेबास को बड़ा स्ट्रोक लगाना ही होगा कम से कम दो रन का बड़ा स्ट्रोक अगर यहां पे नहीं लगाएंगे तो अंतीम गीन तक यह मैच चला जाएगा अब दोनों भी खिलाडी आपस में बाचित कर रहे है कुछ एक दूसरे की सला और मश्वरा देते हुए क्योंकि यह मैच को जीतना है यहां से अगर हम हारेंगे तो पूरी राद नीन हराम हो सकती है उसी टेंशन में चार गेंदे बची है और जीतने के लिए जी हां इसमें दबाए अक्रोस दर लाइन खेला है मगर वहां पे फिल्डर तैनाद और राज धारवे ने लिया है यहां पे विकेट बल्ले बास को दीका आया है मैदान के बाहर का रास्ता तीन गेंदे बची है चार रनों की जरूरत छे गेंदे और पांच रन चाहिए थे राज ने कमाल कर दिया है राज ने यहां पे जादुगरी दिखाई है राज हला की नवजवान की लाडी है अभी भी कॉलेज के युवक है मगर राज के पास महनत है राज के पास टालेंट है राज के पास एक जजबा है जनून है और उसी की बदावलत इस चोटे से उम्र के खिलाडी ने पूरे मुरूड तहसिल में अपना नाम रोशन किया है और उसी के साथ अपने गाव का नाम रोशन किया है तीन गिन्दे जीतने के लिए चार रनों की जरूरत क्या ये मैच बल्ले बाजों के पक्ष में होगा क्या ये मैच गिन्द बाज ले जाएंगे हाला कि गिन्द बाज राच धारवे ने मैच तो बनाया है मैच में पुनरागमन तो किया है मैच में कमबैक तो किया है मगर अभी भी काम आदा अदूरा है यहां से मैच को जितवाने के लिए और एक से दो गेंद बिंदी करनी होगी और ये मैच अंतीम गेंद को ऊपर चली जाती है अंतीम गेंद में अगर दो तीन रन बछते है तो फिर से एक बार बल्ले बाजों के उपर एक मनोवए ग्यानिक दवाउर टरंस्पर हो सकता है और इसी वज़ा से राज की घूमती भी गेंद को इतना आसान नहीं है पर रखना ये मैं जानता हूँ सर्वे से बिलाउंग करते है मुरूर तैसीर में गाव है सर्वा काशीद के थोड़ा अगर आगे जाएंगे बस एक किलो मिटर तो सर्वा छोड़ा सा गाव है अगर खुद गेन के नीचे राज और राज ने अब तो किया है पूरी तरीकी से बल्ले बादो का परना फास डीजे अगर जिया तो आपके स्क्रीन पर आप देख सकते है थोड़ गाव के सर्वान अनिय सुनिल जी पत्रे साहब वहाँ पर इवराजमान है और उसे के साथ यहाँ पर सावीत तरीक्षा लेकी यही मैं कहूंगा जो महिला है हमारी माताय है वहाँ पर बैटी है उसे के साथ हमारी बहने बैटी है उनका भी मैं तहदिल से स्वागत करना चाहूंगा मगर दोस्तों हम चलते है मैच के उपर क्योंकि द्वंद्वर रचा है सर्पन्स अपिंटाशेट गाई कवार्ड कहीम या करंजा देवी मातरोली मातरोली टीम के सबी फालोवर्स और उसे के साथ कहीम के सरी पालोवर्स के दिलों की धड़कने भी यहां पे तेज हो रही है क्योंकि इमोशन्स यहां पे लगे हुए है जी हाँ हवा में खेला है जरूर मगर खालिक शेत्र डीप कवर में फिल्डर एक रंद मुकमल कर लिया दूसरे नंके लिए दाउड़ा चाते है मगर शाननार फिल्लिंग का नजराना ओहो हो ऐसा लग रहा था देखिए वहां के खिलाड़ी की जितनी तारीफ करें उतनी कम क्योंकि विकास जो एक जरूरत होती है जो महत वो होता है वो वक्त का होता है इस वक्त रन बचाना बहुत ही जरूरी था एक गेन तीन रन जैसे मैंने कहा था कि अन्तीम गेन के उपर अगर बड़ा शाट लगाना और इसके लिए अगर मजबूर किया तो ये जो मनुवाई ग्यानिक दबाओ था गेन बाजो के उपर अब मैं ये कह सकता हो कि ट्रांसपर हो चुका है बले बाजो के उपर क्योंकि अब उन्हें एक बड़ा स्ट्रोक कंपलसरी खेलना होगा इस मैच को अगर जीतना है तो चौका लगाना होगा क्योंकि तीन रन इस मैदान पर दोड़ कर पूरा करना इतना असान नहीं है और हमारे भाईया भातकरी साब भी आ चुके है जी हाँ एक गेन तीन रन ओहो ला जवाब शानदार ऑस्टानिशिंग अड़रेबल अबूत पूर्वगिन बाजी राज धर्वे ने किया है राज और मैच को जिताया है अपने टीम को ओहो लाज वाजवार दस्टिया परफार्मंस चलिया डीजे अगा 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 आणि या सामनया मदे सामना विराच्चा मानकडी कोण असा हुआ हे सांगना साथी कोण त्या ही भवीष्य वेत्याची गरज नहीं है नो डाउट मैन अब दा मैच सा मानकरी ठरलाए राज धर्वे मैच फ्राम सर्वे क्या बात है राज छे बॉल सात्रन और ओल जंपर दस घिन पाजी